तो आज हम लोगों को करना है NNW ZONE, ठीक है। पंद्रह जोन हम लोग कर चुके हैं, ये हमारा सोलहवां जोन है। NNW जो जोन है ये बेसिकली सेक्स एंड अट्रैक्शन को बताता है। कि मैं आपको कहूँ कि ये पैसे को भी बताता है, फाइनेंस को भी बताता है, ये ग्राहक भी देता है, ठीक है, रिलेशनशिप भी ये देता है, यानी रिलेशनशिप के इशू को भी सॉल्व करता है, पढ़ाई को भी गवर्न करता है। कैसे इस चीज़ को समझना है। NNW zone basically sex and attraction का है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जैसे घर में कोई कपल है, हस्बैंड वाइफ है, और उनके रिलेशनशिप के बीच में कोई प्रॉब्लम है। अब यदि वो प्रॉब्लम एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर के कारण है, हस्बैंड का किसी से अफेयर है या वाइफ का किसी के साथ है, नहीं, तो उसका एक रीज़न NNW ZONE होगा। यानी इस जोन में यदि प्रॉब्लम होगी तो क्या होगा कि वो उनके रिलेशनशिप को ख़राब करेगा, उनके आपस का जो एक अट्रैक्शन है, जो अफेक्शन है, उसको वो प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। यदि यहाँ पे कुछ ऐसा आप फोटो लगा लेते हैं, कोई ऐसी पेंटिंग लगा लेते हैं जिस पेंटिंग का वो इम्पैक्ट आपके ऊपर ऐसा आता है, बहुत ऐसी पेंटिंग हो गई जो वो मौज मस्ती या किसी बीच वाले जगह का ऐसा कुछ आपने लगा लिया जिसका वो इम्पैक्ट आएगा कि बस आपके भी दिमाग में आपके आपको भी ये चीज़ें करनी चाहिए, तो वो कहीं ना कहीं जिसका भी चंद्रमा वीक होगा, फिफ्थ हाउस ज़्यादा स्ट्रांग होगा, आठ और बारह के कनेक्शन में होगा, तो वो लोग, मतलब यहाँ मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि जैसे मन में प्रश्न आ सकते हैं ना कि घर में सात आठ दस लोग हैं, हो सकता है नहीं, या दो तीन कपल हैं, तो फिर एक ही के साथ क्यों हुआ? तो क्यों ये हुआ कि उसकी कुंडली में भी वो योग थी और VASTU में भी ये चीज़ें यहाँ पे आपने प्रॉब्लम क्रिएट कर दी, ठीक, तो उसके लिए वो एक मौका बन गया, तो उसने वो गलती कर दी, ठीक है।
हम्म।
तो कुंडली में जो है वो तो रहेगा, उसको हम बदल नहीं सकते, लेकिन उसका रेमेडियल पोर्शन यहाँ पे आपके VASTU में मौजूद है, यानी इस जोन को हम सही कर लें। यहाँ पे वैसे किसी भी पेंटिंग से आप फोटो को नहीं रखें जो कहीं ना कहीं आपके मन और विचार को प्रदूषित करता हो, गलत कार्य करने की तरफ उत्सुक आपको उत्साहित करता हो, तो वो चीज़ें यहाँ नहीं रखनी है। यदि यहाँ पे टॉयलेट होगा तो फिर उनका आपस का अट्रैक्शन खराब हो जाएगा, हस्बैंड और वाइफ के बीच का, तो वो अट्रैक्शन को भी ये गवर्न करता है। साथ ही साथ यदि यहाँ पे बच्चे यदि पढ़ने बैठ जाएं या उनका बेडरूम रख दिया जाए और वो टीनेज में हो, तेरह से अठारह उन्नीस के बीच में, तो फिर उनका झुकाव ऐसे कौन कौन कंटेंट की तरफ हो जाएगा, नहीं एडल्ट कंटेंट की तरफ हो जाएगा। कहीं से वो देखना, पढ़ना, सुनना या अपने जो भी फ्रेंड वगैरह उनसे बातचीत करना वो चालू कर लेंगे। या क्लास में बहुत सारे ऐसे लड़के लड़कियां होती हैं जिनका ऐसे ही अपना मोरल कैरेक्टर डाउन होता है, तो आपके घर के बच्चे भी उनके कांटेक्ट में चले जाएंगे। मतलब अच्छे बच्चों की दोस्ती उनको पसंद नहीं होगा, जिनको जिनकी गंदी आदतें हैं उनके तरफ वो अट्रैक्ट हो जाएंगे, तो वो उस चीज़ को करने लगेंगे, सीधी सी बात। तो अब जैसे कोई ये कहता है कि घर में बच्चा बच्चे का पढ़ने पे ध्यान नहीं है, पढ़ाई नहीं कर रहा, अब जैसे ही आपने देखा कि उसका NNW में बेडरूम है या स्टडी रूम है, तो आपको यहाँ पे गार्जियन को वार्न करना पड़ेगा कि थोड़ा सा आप सचेत रहें, ठीक है। अब कि ये चीज़ें हो सकती हैं। ट्रेडिशनली जो आप पढ़े होंगे ना आठ दिशाओं का vastu, उसमें ऐसा बहुत चलो क्या बोल देते हैं कि नॉर्थ वेस्ट में जिस लड़के और लड़की की शादी नहीं हो रही है उसको नॉर्थ वेस्ट में सुला दीजिए तो शादी हो जाएगी, ट्रेडिशनल vastu के हिसाब से। आप केस स्टडी के तौर पे देखेंगे तो ऐसा कहीं नहीं मिलेगा, नॉर्थ वेस्ट से ऐसा कोई कनेक्शन नहीं है, वो NNW है, समझ रहे हैं, वो जोन NNW है नॉर्थ वेस्ट के बगल में। ये 16 जोन का जब आप डिवीजन करेंगे तो पता चलेगा, ठीक। अब होता क्या है कि जब जोनिंग आप कर रहे हैं, कोई कमरा है जो टेंटेटिवली आपने देखा कि ये नॉर्थ वेस्ट में है, उस कमरे में दो जोन आ रहे हैं, नॉर्थ वेस्ट भी आ रहा है, NNW भी आ रहा है, आपका बेड जो है वो NNW की तरफ है, या आपने फोटो अपनी NNW की तरफ लगाई हुई है, समझ रहे हैं, ये जोन क्रिएट हो रहा है। अब इस जोन का शादी से क्या रिश्ता है? बेसिकली ये जब जोन, जब भी कोई लड़का या लड़की जब विवाह योग्य हो जाता है तो बेसिकली ऐसे हम देखें तो परिवार नामक संस्था के लिए तो शादी होनी चाहिए, फिर परिवार बढ़ने के लिए दोनों के बीच एक हेल्दी सेक्सुअल रिलेशन होना चाहिए। तो जब इस जोन में जब कोई आदमी रहता है या उसकी फोटो रहती है तो यही एनर्जी एक्टिवेट होती है, ठीक है। और एक्टिवेट होने के साथ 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 चूंकि अट्रैक्शन का है, तो अब जब आपके रिश्ते कहीं आते हैं, बहुत बार रिश्ते किस लिए कट जाते हैं कि जैसे कहीं फोटो गया लड़के का या लड़की का, तो देखने वालों ने जहाँ गया है उस फैमिली वालों को उस फोटो में ऐसा कुछ उनको एक्स फैक्टर दिखेगा ही नहीं, एक अट्रैक्शन ही क्रिएट नहीं होगा, ठीक है, तो जिसके कारण बात आगे नहीं बढ़ पाती है। तो जब ये जोन का vastu सही रहेगा और जब यहाँ पे वो सोना चालू कर देंगे तो एक अट्रैक्शन क्रिएट होगा। जहां भी जैसे लड़की की शादी नहीं हो रही है तो उसके फोटो यदि जाएगी लड़के वालों के यहाँ, तो जो भी उसके फैमिली मेंबर देखेंगे तो सब किसी ना किसी पॉइंट के कारण कोई कहेगा अरे लड़की मुझे बहुत मासूम लग रही है, किसी को लगेगा बहुत शांत दिख रही है, मतलब किसी ना किसी कारण से सब उसके सपोर्ट में जुड़ जाएंगे कि नहीं यहाँ शादी होनी चाहिए, ठीक है। वैसे ही किसी लड़के का नहीं हो रहा है तो लड़के के लिए भी वही सिचुएशन है, यदि वो यहाँ सोना चालू कर देता है या अपनी फोटो लगा लेता है, लेकिन ध्यान यही रखना है कि vastu दोष से फ्री होना चाहिए। अब लोगों को लगता है कि जैसे यहाँ पे हम टॉयलेट है लेकिन हम यहाँ पे सो रहे हैं, तो टॉयलेट क्या करे उसकी एनर्जी को डिस्पोज ऑफ करेगा ना, तो वो करेगा, आपने उसका ट्रीटमेंट नहीं किया तब आप सो रहे हैं तो उसका उल्टा नुकसान उठाना पड़ेगा, क्योंकि जो ऐसे अगल बगल दूसरे जोन के कारण थोड़ा बहुत जो पॉजिटिविटी थी वहां जाके और निगेटिव हो जाएगा, समझ रहे हैं?
Yes sir.
या फिर मान लो यहाँ पे फायर आ गया तो फायर क्या करेगा, वो निगेटिव अट्रैक्शन देगा, बदनामी वाली चीजें करेगा और खराब हो जाएगा। नहीं तो वे जोन का फाइव एलिमेंट बैलेंस होना सबसे ज्यादा जरूरी है।
Yes sir.
तो इस प्रकार ये जोन मैरिज के लिए भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, पढ़ाई के लिए इसलिए करता है कि बच्चों को यहाँ ना पढ़ना है ना यहाँ सोना है। तो इस प्रकार से इन चीज़ों से जो एडल्ट एक्टिविटीज है उससे वो टीनेज में बच जाएंगे। दो चीज़ें हो गई। रिलेशनशिप के लिए इसलिए प्ले करता है कि दोनों जो हस्बैंड वाइफ हैं, यदि ये जोन सही है और यहाँ पे वो सोते हैं, यदि पॉसिबल है तो, नहीं सोते हैं तो उनकी फोटोग्राफ्स यदि लगी है तो उनका आपस में जो एक इंटीमेसी का रिलेशनशिप है, जो एक अट्रैक्शन है, वो बना रहेगा। तो इस हिसाब से उसके लिए सही है। अब पैसे की बात आती है कि पैसा कैसे देता है, तो पैसा इस प्रकार से देता है कि ये वाटर का जोन यहीं से चालू होता है ना, ट्रांजिशनल जोन है ये, मतलब इसके पहले तक आपका स्पेस है और स्पेस के बाद वाटर आता है।
Yes sir.
तो पूरा का पूरा जो वाटर है, यानी नॉर्थ में जो आप देखते हैं कि नॉर्थ मनी एंड अपॉर्चुनिटी का है, तो जब वाटर जोन यहीं से खराब हो जाए, यहीं पे आपने टॉयलेट कर दिया या बना दिया, यहीं पे आपने रेड कलर डलवा दिया, या यहीं पे आपने फायर की कोई भी एक्टिविटी कर दी, फ्लोर लेवल ऊंचा कर दिया, तो वो जो बैलेंसिंग है, एलिमेंट का जो प्रवाह है, वो तो यहाँ तक आएगा तो कमजोर हो जाएगा ना, नॉर्थ में आएगा तो।
Yes sir.
ठीक है, वो एक रीजन होगा। दूसरा रीजन ये है कि जो काम है जहाँ पे एक अट्रैक्शन बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, कोई भी शॉपिंग मॉल है, वो शॉपिंग मॉल, अब देखिए मैं जहाँ रहता हूँ इससे इसी शहर में, इसमें भी ऑब्जर्वेशन है, बाकी एक यहाँ से जिला मुख्यालय चालीस पचास किलोमीटर दूर है, वहाँ जब जाता हूँ तो मैंने देखा क्या कि एक ऐसा जगह है मार्केट प्लेस जहाँ पे सात आठ मॉल खुले हुए हैं, उसमें से दो तीन ऐसे मॉल हैं जो लगातार मतलब वो अनाउंस पे अनाउंस करते जाते हैं कि ये डिस्काउंट है, ये चल रहा है, वो चल रहा, तो और ग्यारह बजे रात तक खुले रखते हैं कि लोग आए, लेकिन कभी कभार ही लोग जा पाते हैं। इसके ठीक उलट कुछ ऐसे मॉल हैं जो जिनके खुलने का भले लेट हो सकता है लेकिन बंद होने का टाइम है रात का नौ बजे, यानी नौ बजे के बाद वो पूरे जो तीन चार फ्लोर है सब ऊपर का लाइट बंद कर देगा, नीचे में भी जहाँ बिलिंग वाला डिपार्टमेंट है वहीं की लाइट जली रहेगी, यानी नौ बजे जैसे लाइट बंद हुई आप खरीदारी नहीं कर सकते। अब वो बिलिंग उनकी होने में एक सवा घंटा डेढ़ घंटा लग जाता है, आप सोच लीजिए, यानी वो नौ बजे बंद कर दिया लोगों की एंट्री, तो अब भी लोग जो अंदर रह गए हैं उनकी बिलिंग होके निकलने में एक सवा घंटा डेढ़ घंटा लग जाता है, और उसके ठीक बगल वाला वही मॉल खाली है, वो लगातार अनाउंस कर रहा है। ठीक है, दोनों की फेसिंग सेम है, दोनों जो भी है, मतलब वो जो रोड इस तरह से क्रॉस किया हुआ है कि कुछ मॉल जो है वो आपको नॉर्थ फेसिंग होंगे, कुछ साउथ फेसिंग होंगे। तो दोनों ही फेसिंग में कुछ मॉल अच्छे चल रहे हैं और कुछ एकदम नहीं चल रहे हैं, ठीक है। अब क्या रीजन है? रीजन वही है, उनके जो इंटरनल अरेंजमेंट है, जो इंटरनल जोन का अरेंजमेंट है, जो जोन की एनर्जी है, वो कहीं ना कहीं डिफरेंट होगा। समझ रहे हैं? बाहर ये भी हो सकता है उनकी लंबाई चौड़ाई एरिया के हिसाब से फेसिंग भले नॉर्थ और साउथ है, लेकिन जब एंट्री हम देखेंगे तो एंट्री भी हो सकता है डिफरेंट हो।
Yes sir.
नहीं, जो साउथ फेसिंग जो अच्छा चल रहा है हो सकता है उसकी एंट्री एस थ्री एस फोर का हो, एंट्री अभी आप पढ़ेंगे तो इफेक्ट पता चलेगा। हो सकता है दूसरे का एस वन का हो या एस सिक्स का हो या एस सेवन का हो। नहीं, तो जो अब हम जो पैसे के पर्पस में इसको समझ रहे हैं वो ये है कि एन एन डब्ल्यू जो जोन है ना, वो एक अट्रैक्शन क्रिएट करता है।
Yes sir.
यानी आप रोड पे खड़े हैं, आपने दो अपने चारों तरफ कोई दुकान देखा या मॉल ही देखा, अब देखा तो आपको मॉल के अंदर का पूरा सामान थोड़ी पता है कि अंदर क्या रखा हुआ है। टेंटेटिवली हर, हर एक मॉल में लगभग एक प्रकार की या 80 से 90% चीजें एक जैसी मिलेंगी, ठीक है। लेकिन वो मॉल को जब आप देख रहे हैं तो एक अट्रैक्शन, जिस मॉल ने आपको अट्रैक्ट किया आप उसके तरफ अट्रैक्ट होके चले जाते हैं। तो जब आप अंदर घुस जाएंगे, ऐसा पॉसिबल है कि यदि 10 लोग गए तो 5 6 7 लोग तो जरूर कुछ ना कुछ खरीद लेंगे। और जब आदमी उसमें जा ही नहीं रहा है तो खरीदेगा क्या? क्लियर हो रहा है? तो जो हमने नॉर्थ जब जोन मैंने आपको पढ़ाया था, तो नॉर्थ में मैंने आपको और ईस्ट में आपको बताया था कि ये किस चीज के लिए आते हैं, मनी एंड अपॉर्चुनिटी, साथ ही साथ ग्राहक को आने के लिए, ग्राहक को जोड़ने के लिए।
Yes sir.
लेकिन उस समय चूंकि आप एन एन डब्ल्यू नहीं पढ़े थे, लेकिन अब समझ लीजिए कि एन एन डब्ल्यू ZONE वैसे सभी बिजनेस के लिए रेस्पॉन्सिबल है। जिस बिजनेस का मेन जो एक यूएसपी है वो है कि अट्रैक्शन, समझ रहे हैं? जो भी शॉपिंग मॉल से लेके ब्रांडेड स्टोर्स वगैरह हैं, जहाँ पे लोग अट्रैक्ट होके ही जाते हैं, चाहे वो पैकिंग से अट्रैक्ट होते हो, चाहे वो लाइटिंग से अट्रैक्ट होते हो, किसी भी प्रकार से अट्रैक्शन यदि मेन मुद्दा है, ठीक है। आप कोई भी ब्यूटी प्रोडक्ट्स बनाइए, काफी अच्छा हो, और उसको एक सामान्य सा कूट या कागज का रैपर में पैक करके बेचिए, बिकेगा वो? नहीं बिकेगा। ब्यूटी प्रोडक्ट्स में उसकी पैकेजिंग, फर्स्ट इंप्रेशन उस पैकेजिंग की होती है। बहुत सारे प्रोडक्ट पैकेजिंग की वजह से बिक जाते हैं, लोग उसके तरफ अट्रैक्ट होके खरीद लेते हैं, समझ रहे हैं?
Yes sir.
वहीं अट्रैक्शन यदि मेन आपका पॉइंट है कि लोग यदि अट्रैक्ट होके वहां आ गए तो आ गए तो निश्चित सी बात है 10 में 6-7 कन्वर्जन हो ही जाना है। तो एन एन डब्ल्यू ZONE काफी रिस्पॉन्सिबल है पैसा को जनरेट करने के लिए, क्योंकि ग्राहक जब आपके पास आएगा तो ही तो पैसा आएगा ना।
Yes sir.
क्लियर है?
Yes sir, clear है।
तो ये चीज आप ध्यान रखेंगे। कोई दिक्कत है तो बताइए।
नो सर।
तो ये हम लोगों का 16 जोन हो गया, पूरा 16 जोन का आपने एट्रीब्यूट्स पढ़ लिया। अब ये एट्रीब्यूट्स आपको क्यों याद रखना है? नॉर्मली किसी के भी जीवन में इन्हीं 16 दिशाओं से रिलेटेड प्रॉब्लम होते हैं। जैसे आपसे कोई आदमी अपना प्रॉब्लम आके बताएगा तो उस प्रॉब्लम को जब आप पार्ट बाय पार्ट करके एनालिसिस करेंगे, इसी 16 जोन में से एक, दो या तीन जोन का प्रॉब्लम होगा। ठीक है, जैसे आप मुझे कोई प्रॉब्लम बताइए, किसी का घटनाक्रम, मैं आपको बता देता हूं कि किस किस जोन देखना पड़ेगा। कोई भी ऐसा बात बताइए, डायरेक्ट वन लाइनर में नहीं कहना है, तीन चार पांच लाइन में, शब्द में जो आपको बात अपनी कहनी है आप कहिए, मैं उसमें से किस तरह से एनालिसिस करके डिकोड करना है मैं आपको बताता हूँ।
मेरे एक रिलेटिव हैं सर, उनका अ, मतलब दो तीन साल हुआ है न्यूली घर उन्होंने बनवाया था तो उसमें शिफ्ट हुए हैं। दो तीन साल हो गए अभी तक में मैंने जो नोटिस किया है वो ये कि एक बार एक बार एक बार तो सर चोरी हो चुकी है और दो बार एक्सीडेंट हो चुका है उनका।
थोड़ा जोर से बोलिएगा, थोड़ा स्लो आ रही है। ठीक है, अब जैसे कोई आदमी आता है और ये बोलता है कि मेरे घर में चोरी की समस्या है, ठीक है, एक बार चोरी हो चुकी है, दो बार एक्सीडेंट हो गया है, क्या रीजन है? ठीक, चोरी यानी धन का नुकसान, ठीक है। अभी आपने जो बात टेंटेटिव कही हो या जिसके बारे में कही हो, यदि आप मैप बनाएंगे या उनका होगा तो आप इससे रिलेट कीजिएगा, फिर आप मुझे फीडबैक दीजिएगा। साउथ ईस्ट एक ऐसा जोन है, यदि इस जोन में एंट्री है, साउथ ईस्ट की एंट्री है, तो वो आपको चोरी, धन हानि, धन का नुकसान कराएगा। ठीक, यदि वहां एंट्री नहीं है तो साउथ ईस्ट जोन में जो दोष होता है वो दोष क्या होता है? नॉर्मली फायर एलिमेंट, ये वाटर एलिमेंट, यानी साउथ ईस्ट का फ्लोर लेवल डाउन होना, यहाँ ब्लू कलर होना, यहाँ ब्लैक कलर होना, ठीक है, water element blue colour black colour, या यहाँ का फ्लोर लेवल डाउन होना, अंडरग्राउंड टैंक होना, टॉयलेट होना या ऊपर में टैंक होना। तो ये जब इस जोन में रहेगा तो ये एक्सीडेंट के लिए भी रेस्पॉन्सिबल है, चोरी के लिए भी रेस्पॉन्सिबल है और धन हानि के लिए भी रेस्पॉन्सिबल है। क्लियर हो रहा है?
Yes sir.
पहला जोन ये हो गया। दूसरा जोन ये है कि यदि उनका नुकसान होता है, चाहे चोरी हुआ तब भी धन का नुकसान हुआ, एक्सीडेंट हुआ तब भी धन का नुकसान हुआ, या मान लो ऐसा होता है कि वो कहते हैं कि चोरी हुआ या एक्सीडेंट हुआ लेकिन हमारा इंश्योरेंस था वो लगभग मिल गया, रिकवर हो गया, कोई समस्या नहीं रही।
हम्म।
ये भी सिचुएशन होती है नॉर्मली, कई बार लोगों का इंश्योरेंस रहता है, यानी पैसे का प्रॉब्लम नहीं हुआ, तो पैसे का नहीं हुआ तब तो सोल पूरा साउथ ईस्ट ही होगा, ठीक है।
लेकिन यदि पैसे का भी नुकसान है तो स्पेस एलिमेंट कहीं ना कहीं डिस्टर्ब होगा, और स्पेस में भी पार्टिकुलर वेस्ट और वेस्ट साउथ वेस्ट, इस दो जोन में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम मिलेगा। क्या प्रॉब्लम होगा? यहाँ पे एंटी एक्टिविटी या तो यहाँ पे एयर एलिमेंट हो सकता है, ब्लू कलर, ये green colour, brown colour, coffee colour, red colour, orange colour, समझ रहे हैं, या टॉयलेट, या यहाँ का फ्लोर लेवल डाउन, ये चीजें यहाँ होंगी तो पैसे नहीं बचेंगे। यदि किसी का मामला सिर्फ चोरी है, ठीक है, यानी चोरी हो रही है, बार बार सामान गायब हो जाता है, तो वो ई एस ई जोन, समझ रहे हैं, ई एस ई और प्लस साउथ ईस्ट, यानी उस चोरी की एक्टिविटी के लिए ई एस ई है और उसके कारण होने वाले नुकसान के लिए साउथ ईस्ट है।
हम्म।
South east zone basically financial losses को बताता है, ठीक है।
Yes sir.
अब वो लॉस किसी भी प्रकार से हो सकता है, बार बार किसी का तबीयत खराब रहे, एक्सीडेंट हो जाए, चोरी हो जाए, आग लग जाए, क्लियर है।
Yes sir.
और एक आगे जब एंट्री पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा ई वन की जब एंट्री होती है तब भी आग लगने की समस्या होती है। नॉर्थ ईस्ट में ई वन की एंट्री होती है, ठीक है। यदि आपका उनके घर का कोई ऑब्जर्वेशन है, कोई जानकारी है, मैप वगैरह से है, तो आप बताइए, नहीं तो कोई बात नहीं।
Yes sir. Over headed tank है और सर साउथ ईस्ट में ब्लैक कलर का उन्होंने वो लगवा रखा है रसोई में वो मार्बल।
हम्म, सिंपल सी बात है। अभी उनके घर में किसी लेडीज को हेल्थ रिलेटेड इश्यूज भी होगा, या तो होगा नहीं तो हो जाएगा, जैसे कुछ घर में समय बीतेगा, समझ रहे हैं।
Yes sir.
तो ये चीज ऐसे ही आपको एनालिसिस करते हुए, मतलब कोई भी देखिए, आप तो खैर अभी सीख रहे हैं, आपका अपना एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन मैं तो काम कर रहा हूँ ना, मैं देख रहा हूँ कि जो भी लोग, भी आदमी मिला, जहां भी मैं काम करने जाता हूँ, तो कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं है जो नॉर्मली इन सोलह दिशाओं से रिलेटेड ना हो।
हम्म।
आगे अभी बत्तीस एंट्रेंस पढ़ेंगे तो कुछ इफेक्ट एंट्रेंस का भी होता है, समझ रहे हैं, और कुछ ऐसे प्रॉब्लम होते हैं जिसमें एक से अधिक जोन इन्वॉल्व होते हैं, लेकिन वो रीजन मिलना ही मिलना है, ये फैक्ट है, इसमें कोई डाउट नहीं है। यानी वो प्रॉब्लम उस जोन में है और जैसे ही उस प्रॉब्लम को आप सॉर्ट आउट कर देते हैं, आपको रिजल्ट मिल जाता है, समझे, इसमें भी कोई डाउट की बात नहीं है। अब डिपेंड ये करता है कि हर एक आदमी की वर्किंग कैसी है। आप जब काम ही नहीं करेंगे, आपका प्रॉपर वर्किंग ही नहीं होगा, तो फिर रिजल्ट की क्या उम्मीद करेंगे? नहीं। और रेमेडी जब सजेस्ट करना है तो एज ए डॉक्टर की तरह, जैसे डॉक्टर बोलता है कि नहीं ये आपको करना होगा, अब जैसे डॉक्टर ने दवा लिख दिया, अब आपको अरे मैं दवा नहीं खाता, कोई दूसरा उपाय बताइए, तो कहेगा ठीक है पूजा यहाँ रख के चले जाइए, क्या कीजिएगा?
Yes sir.
अब इस तरह से नहीं, आपको जब बताना है, जैसे आपकी जगह पे यदि मैं होता और वो जो केस आपने अभी रखी उनके साउथ ईस्ट में ओवरहेड टैंक है, तो ये हटाना ही पड़ेगा क्योंकि इसका निगेटिव इम्पैक्ट आपको मिल चुका है। जो वो ब्लैक कलर की मार्बल रखी है उसको हटाना ही पड़ेगा, सिंपल, कोई इफ नो बट इसमें नहीं है। अब इसी जगह पे लोग क्या करते हैं, वो कहते हैं कि गैस चूल्हे के नीचे ग्रीन पत्थर लगा दीजिए। अरे थोड़ा सा दिमाग लॉजिक लगाइए, क्या वहां पे गैस चूल्हा प्रॉब्लम है साउथ ईस्ट में? गैस चूल्हे को बैलेंस करने के लिए हम ग्रीन पत्थर लगाते हैं। जैसे ईस्ट में आपका गैस चूल्हा आ जाए तो ईस्ट में गैस चूल्हा यानी एयर एलिमेंट में गैस चूल्हा फायर की एक्टिविटी होना प्रॉब्लमेटिक होती है, तो उसको बैलेंस करने के लिए हम ग्रीन पत्थर लगाते हैं। आगे अभी आपको मिलेगा वो सारी चीजें। लेकिन साउथ ईस्ट में गैस चूल्हा फायर की एक्टिविटी है ना, कोई समस्या की बात नहीं है। तो गैस चूल्हे को नीचे क्यों ग्रीन पत्थर लगाना जबकि वहां प्रॉब्लम वो ब्लैक पत्थर कर रहा है? तो ब्लैक को रेमेडी करनी होगी ना, और ब्लैक को हटाना पड़ेगा। अब उस हिसाब से कोई कहे कि साउथ ईस्ट में पानी आ गया, पानी की टैंक है, तो उसमें हरा रंग मिला दीजिए। <laughs> नहीं, ग्रीन कलर आ गया।
नहीं सर, पानी तो पानी रहेगा सर।
हाँ तो बात है, पानी है ना वो, आप सिंपल सोचो, वो निगेटिव है। बैलेंसिंग का मतलब होता है कि जो बीच का आके बैलेंस करे, लेकिन जो डिस्ट्रक्शन है तो डिस्ट्रक्शन को हटाइए। और साउथ ईस्ट में कभी भी एक परसेंट भी डिस्ट्रक्टिव ऑब्जेक्ट मत रखिए, वन परसेंट भी अलाउड नहीं है साउथ ईस्ट में, ये ध्यान रखिएगा। क्लियर है?
Yes sir.
चलिए।